स्वागत है दोस्त हमारे youtube channel electrical hindi me। दोस्त आज की वीडियो में हम जानेंगे फैन में कौन सा Capacitor लगाना उचित रहेगा। अक्सर हमारे मन में ये डाउट रहता है कि जब हमारे फ़ैन का स्पीड स्लो हो जाता है तो हम सुनते हैं कि जो Capacitor उसमें लगा है उससे अगर हाई रेटिंग का Capacitor जब हम यूज करेंगे तो हमारा फ़ैन का स्पीड बढ़ जाएगा। ऐसे करने से हमारा क्या नुकसान हो सकता है और सही हम Capacitor को कैसे कैलकुलेट कर सके कि हमारे फ़ैन में कितना एमएफडी का Capacitor हम यूज करेंगे जिससे हमारा फ़ैन का स्पीड जो है सही चल सके। आज के वीडियो में हम यही जानेंगे, तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ज़्यादातर प्रॉब्लम यही होता है दोस्त कि जब नए फ़ैन को हम अपने घर लेके आते हैं तो उस टाइम तो हमारा जो फ़ैन होता है वो सही से प्रॉपर और फुल स्पीड में काम करता है, लेकिन कुछ समय बीतने के बाद जैसे दो महीना, चार महीना या छः महीना या कई बार साल भर होने के बाद जो है फ़ैन का स्पीड हमारा स्लो हो जाता है। तो उस टाइम में अक्सर हम यही सुनते हैं जो उसमें Capacitor लगा रहा था उसको हम चेंज कर देते हैं, उससे बड़ा Capacitor का वैल्यू लगा देंगे तो हमारा फ़ैन का स्पीड फिर बढ़ जाएगा। तो इससे करने से दोस्त हमेशा सही नहीं होता है। कई बार ऐसा भी होता है कि हमारा फ़ैन जो है दो से चार दिन चलने के बाद फिर उतनी स्पीड पे ही आ जाता है या फिर वो पंखा जो होता है दोस्त वो जल जाता है। तो ऐसा करने से हमारा नुकसान ही होता है। तो एडजस्ट कैलकुलेट कर सके जिससे हमारा फ़ैन का स्पीड है वो सही से चल सके। तो ये सारी चीज़ें जो है दोस्त डिपेंड करता है वोल्टेज पे। अगर वोल्टेज सही मिलेगा तो जो फ़ैन का स्पीड है दोस्त वो सही रहेगा, अगर ज़्यादा वोल्टेज मिलेगा तो स्पीड भी ज़्यादा रहेगी। मान लेते हैं दोस्त कि जो हम फ़ैन लाए हैं उसका वोल्टेज का जो रेटिंग है 230 वोल्ट है और उसका आरपीएम 400 आरपीएम है, यानी आरपीएम का मतलब होता है रोटेशन पर मिनट या रेवोल्यूशन पर मिनट भी कहा जाता है, यानी एक मिनट में कितना चक्कर घूम रहा है। और उस टाइम में जो Capacitor लगाया गया है वह अढ़ाई एम एफ डी का लगा हुआ है। वहीं दोस्त कई बार ऐसा होता है कि जब वोल्टेज कम होता है तो जो फैन का स्पीड होता है दोस्त वह घट जाता है। तो मान लेते हैं दोस्त जो वोल्टेज आ रहा है वह 180 आ रहा है, उस टाइम फैन का जो स्पीड है दोस्त वह घट जाएगा। और उस टाइम में जो फैन में Capacitor लगा उससे अगर आप हाई रेटिंग का Capacitor आप यूज करते हैं तो आपके फैन का स्पीड जो है सही हो जाएगा। लेकिन अगर आपके यहाँ का वोल्टेज सही है 230 वोल्ट ही आ रहा है और उस टाइम में आपका फैन का जो स्पीड है कम हो जाता है और वहाँ पे आप अगर अढ़ाई एम एफ डी के जगह पर साढ़े तीन या चार एम एफ डी का Capacitor यूज करेंगे तो आपका जो फैन है वह गर्म हो जाएगा और गर्म होने के बाद फिर जल जाएगा। तो दोस्त Capacitor यूज करने से पहले आपको देखना ये होगा कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, वहाँ वोल्टेज कम आ रहा है या मैकेनिकल कोई प्रॉब्लम है जैसे बैरिंग जो है जाम है इस कारण से, या वाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम है इस कारण से भी पंखा का जो स्पीड होता है दोस्त वो कम हो जाता है। और उस टाइम में कोई बिना देखे ही जब ज़्यादा एम एफ डी का Capacitor यूज करता है, यानी ज़्यादा रेटिंग का Capacitor जब यूज करेगा तो फैन जो है गर्म होगा और गर्म होने के कारण से जो उसका स्टार्टिंग या रनिंग वाइंडिंग होता है दोस्त वह जल जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना होगा इसको हम समझ लेते हैं।
सबसे पहले दोस्त जो है हमें ये पता करना होगा कि जो प्रॉब्लम है वह वोल्टेज के कारण से है या मैकेनिकल कोई प्रॉब्लम है। तो वोल्टेज अगर आपके यहाँ कम आ रहा होगा तो आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं, या आपके यहाँ जो डिजिटल मीटर लगा उसमें भी वोल्टेज दिखाता है कि आपके यहाँ जो सप्लाई आ रही है वो कितना वोल्ट आ रहा है। 230 वोल्ट आ रहा है और फैन का आपका स्पीड कम है तो आप सबसे पहले उसका बैरिंग चेक कर लीजिए या वाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम होगा उसको चेक करा लीजिए। अदरवाइज वोल्टेज कम आ रहा है तो आपको उस टाइम में कितना एमएफडी का Capacitor लगाइएगा जिसके कारण से आपका फैन ख़राब भी ना हो और सही स्पीड में चले। इसके लिए आप इस फार्मूला के माध्यम से कैलकुलेट कर सकते हैं। एमएफडी निकालने के लिए जो फार्मूला है पी इंटू इफिशियंसी गुना थाउजेंड बट्टा वोल्टेज का स्क्वायर, फिर एफ का मतलब है दोस्त फ्रीक्वेंसी, पी का मतलब होता है दोस्त पावर, यानी आपके यहाँ जो फैन लगा होगा वह कितना वाट का है। तो मान लेते हैं दोस्त कि हमारे यहाँ जो फैन लगा है वह सत्तर वाट का है और उसका एफिशिएंसी है जो है एट्टी परसेंट हम मान लेते हैं। एफिशिएंसी जो होता है दोस्तों किसी भी मशीन का, चाहे वह इलेक्ट्रिकल हो या कोई और भी मशीन, या, यानी उसको हम कितना इनपुट दे रहे हैं और वो हमारा कितना आउटपुट दे रहा है। मान लेते हैं कि हम उसको सौ रुपया दे रहे हैं तो मात्र वो हमारा अस्सी रुपये का ही काम करता है, बीस रुपये हमारा नुकसान करता है। तो दोस्त वही उसका एफिशिएंसी कहलाता है, यानी सौ रुपया में हमें अस्सी रुपया मिल रहा है तो उसका उसका एफिशिएंसी अस्सी परसेंट हुआ। तो उसका एफिशिएंसी हम मान लेते हैं फैन का एटी परसेंट है, हज़ार से जब हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो five six double zero into फिर थाउजेंड, वन एटी, वन एटी और फिफ्टी से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन सिक्स और फोर टाइम जीरो आएगा। जब फिर हम डिवाइड कर देंगे तो डिवाइड करने के बाद जो है तीन दशमलव चार पाँच आएगा, यानी जब हम ऊपर वाले अंक में नीचे वाले अंक से भाग करेंगे तो तीन दशमलव चार एम एफ डी आएगा। तो दोस्त अगर आपके यहाँ वोल्टेज 230 के बजाय अगर एक सौ निन्यानवे आ रहा है, 200 आ रहा है या 180 आ रहा है तो आप यहाँ पर वोल्टेज पुट कर दीजिएगा कि जितना वोल्टेज आ रहा होगा उसका वैल्यू और यहाँ पर जितना वाट होगा, और फिर उसके बाद जो हमारे यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो 50 हर्ट्ज है, इसलिए हम यहाँ पर 50 पुट करेंगे, डिवाइड करेंगे तो जो आपके फैन के लिए सूटेबल Capacitor का रेंज होगा वो आप लगा सकते हैं। तो दोस्त मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपके यहाँ फैन का स्पीड स्लो है तो आप मैकेनिकल प्रॉब्लम क्या है उसको देख लीजिए, या तो वोल्टेज का अगर प्रॉब्लम है तो आप वोल्टेज कम आ रहा है तो वहाँ पर आप Capacitor का यूज करके और फिर आप अपने फैन का स्पीड बढ़ा सकते हैं, जिससे आपका फैन ख़राब नहीं होगा। अगर वोल्टेज सही आ रहा होगा और आप ज़्यादा रेटिंग का Capacitor यूज करेंगे तो ओवरहीट होने के कारण से फैन आपका ख़राब हो जाएगा और जल जाएगा। तो दोस्त वीडियो अगर आपको कहीं भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, thank you for watching.